Hi lovely ladies, welcome back to my channel. So ladies, आज के वीडियो में आपके साथ ये वाला बहुत सुंदर सा दिवाली मेकअप जो है वो शेयर करने वाली हूँ। स्मोकी आईज है, उसके साथ न्यूट्रल लिप्स मैंने किए हैं। बहुत अच्छा बेस किया है, बिल्कुल टिकाऊ है, बहुत देर तक टिका रहता है, वाटरप्रूफ कह सकते हो आप। तो अगर आप ये मेकअप सीखना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, आपको बहुत सारा फ़ायदा होने वाला है। और सारी डिटेल जो है ज्वेलरी वगैरह की आपको इस वीडियो में जो है वो मिल जाएगी। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, let's get started. So ladies, सबसे पहले तो आप ये वाला मेकअप जो है ना किसी भी आउटफिट के साथ कैरी कर सकते हो। मैंने येलो के साथ कैरी किया था and by the way she is my sister, तो इस पर मैंने ये वाला मेकअप जो है वो करके दिखाया है। तो she is really really pretty और उसकी आंखें बहुत सुंदर है। जब वो मेरे पास आती है तो मैं हमेशा एक मेकअप जो है वो करती हूँ इसके ऊपर। सो, मैंने दिवाली मेकअप करना था तो इसीलिए हम लोगों ने ये वाला ट्राई किया है। सो, सबसे पहले मैंने टोनर अप्लाई किया था आर्गन वाला, क्योंकि वो हाइड्रेटिंग होता है और इसके थोड़े से मेरी सिस्टर के डार्क सर्कल है तो इसलिए हमने अंडर आई क्रीम जो है वो अप्लाई की है ताकि आई बेस जो है वो ख़राब ना हो, अंडर आई के नीचे जो है मेकअप ख़राब ना हो। गला मेरा थोड़ा सा ख़राब है तो I am really sorry for that. उसके बाद विटामिन सी मैं ज़रूर ऐड करती हूँ आजकल अपनी स्किन केयर में, तो इसीलिए मैंने ला ऑर्गेनो का ये विटामिन सी सीरम जो है वो ऐड करा है। ये बहुत अच्छा है, नॉन स्टिकी है, नॉन ग्रीसी है, पता ही नहीं चलता आपके फेस पे कुछ लगा हुआ है। एट द सेम टाइम आपको हाइड्रेशन भी प्रोवाइड करता है, तो धीरे धीरे करके आप अपने फेस पे इसको लगा सकते हैं। नेक्स्ट मॉइस्चराइजर के मॉइस्चराइजेशन के लिए मैंने पॉन्ड्स का ये लाइट मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है। कॉम्बिनेशन स्किन है उसका, सो इसीलिए मैंने ये लाइट मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है। आप स्किन के अकॉर्डिंगली ये वाला मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं अपने स्किन के ऊपर। अगर आप ड्राई स्किन के भी हैं तो भी आप ये यूज़ कर सकते हैं। अगर आप ऑयली स्किन के हैं तो थोड़ी अमाउंट में ये वाला मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं। सो, ये वाला आप मॉइस्चराइज़र आपको ज़रूर यूज़ करना है जब भी आप मेकअप करें। धीरे धीरे करके स्किन के ऊपर फैला लेना है फेस पे। लिप बाम ज़रूर अप्लाई करनी चाहिए क्योंकि तभी आपकी जो लिपस्टिक है वो लॉन्ग लास्टिंग बनती है, टिकी रहती है आपके लिप्स के ऊपर, तो लिप बाम ज़रूर लगाया करें। ये स्विस ब्यूटी की थी। उसके बाद पर्पल का ये प्राइमर मैं यूज़ कर रही हूँ, मेरा बहुत फेवरेट है। बेस बहुत स्मूथ हो जाता है, फेस बहुत स्मूथ हो जाता है और बेस जो है वो बहुत देर तक टिका रहता है, ठीक है। स्टिकी स्टिकी मतलब थोड़ा सा मुझे ये लगता है, बट इसके ऊपर ना फाउंडेशन इतने अच्छे से टिकता है। स्टिकी इन द सेंस ये नहीं कि चिपकने लग जाता है, बट इसका टेक्सचर इतना अच्छा लगता है मुझे कि मतलब बेस जो है, फाउंडेशन जो है, कुछ भी मैं लगाऊँ बहुत अच्छे से स्टिक करता है इसके ऊपर, ठीक है।
तो धीरे धीरे अपने हाथों के साथ ही मैंने इसको फैला लिया है, ठीक है? और अच्छे से मसाज दे देना है फेस को। उसके बाद मैं मेकअप रेवोल्यूशन का ये वाला पैलेट यूज़ करने वाली हूँ। इसमें से ये पर्पल शेड यूज़ करने वाली हूँ। लेकिन उससे पहले मैं अपने ब्राउज़ को फिल कर लूँगी मिस क्लियर के इस ब्राउ पैलेट के साथ। मुझे ये बहुत अच्छा लगता है पैलेट, मेरा मोस्ट फेवरेट पैलेट है ये। सो धीरे धीरे करके कर लेंगे। इसका जो ब्रश है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छा है। आप इसके साथ आईलाइनर भी अप्लाई कर सकते हो। ये इतना अच्छा ब्रश है, one of my favourite brush angular. और स्पूली के साथ थोड़ा सा कॉम कर लेंगे। आईब्रोज थोड़े से डेंस है उसके and she likes her eyebrows like that. मुझे इतने बुशी अच्छे नहीं लगते बट she likes, तो हम लोग उसको छेड़ने नहीं वाले हैं। सो स्विस ब्यूटी का ही मैंने यहाँ पे ब्राउ जेल यूज़ किया है, ब्राउ सेटिंग जेल। उसके बाद आ, हम लोग यहाँ पे फिटमी का कंसीलर यूज़ कर रहे हैं क्योंकि ये ड्राई आउट नहीं करता है लॉन्ग टाइम पर टाइम तक अगर आपको ये मेकअप कैरी करना है तो मैं इस तरह का कंसीलर अप्लाई करना पसंद करती हूँ। स्विस ब्यूटी का मुझे हल्का सा ड्राइंग लगता है, सो दैट इज़ वाई मैं इस पर आज फिटमी का यूज़ कर रही हूँ in the shade twenty sand and ये उसको बहुत अच्छे से कॉम्प्लीमेंट कर रहा था। एंड उसके बाद मैं ये मेरा फेवरेट पाउडर जो बहुत टाइम तक टिका रहता है, sexy mama the balm cosmetics का ट्रांसलूसेंट पाउडर यूज़ कर रही हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। आपका बेस बिल्कुल नहीं हिलता अगर आप लगा लेते हो। उसके बाद हम आ जाते हैं आई मेकअप के ऊपर। पर्पल शेड मैंने आपको पहले दिखाया था ना, वही वाला आपको धीरे धीरे करके लगाना है और अच्छे से अपनी क्रीज पे इसको बिल्ड करके अच्छे से ब्लेंड करना है। ब्लेंडिंग में मैंने बहुत टाइम दिया था, आप इस पर बहुत टाइम दीजिएगा ताकि आपका बेस जो है वो टिका रहे, ठीक है। अलग अलग ब्रश लेकर मैंने इसको ब्लेंड किया था, ब्लेंड किया था, दो ब्रश लिए थे मैंने अलग अलग और इसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया था। उसके बाद मेकअप रेवोल्यूशन की पैलेट में से मैंने ये ब्लैक कलर पिक किया था, आई थिंक वो रेड अलर्ट पैलेट थी। और एक छोटे ब्रश के साथ मैंने अपनी आई को एक शेप दिया है और इसी शेप को चल के हम आगे कट करेंगे, अपनी क्रीज को कट करेंगे। थोड़ा सा इसे ब्लेंड कर लूँगी मैं पहले, आप देख सकते हो जो ही ब्रश मैंने पहले यूज़ किया था उसी के साथ मैं इसको थोड़े से एजिस को मैं ब्लेंड कर लूँगी और अपनी आई को इसके बाद हम कट कर लेंगे, ठीक है। अपनी क्रीज को हम कट कर लेंगे। ब्रश आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे इधर उधर नहीं लेके जाना है, बहुत प्रिसाइजली ब्लेंडिंग करनी होती है आपको यहाँ पे। उसके बाद क्रीज को कट कर लेंगे। ये मेकअप करना इतना आसान है ना, आप सोच नहीं सकते। देखने में शायद ये मुश्किल लग रहा हो लेकिन करने में बहुत ही ज़्यादा आसान है। ट्राई करोगे तो ज़रूर मुझे Instagram पर पिक्चर ज़रूर सेंड कीजिएगा, मुझे बेहद खुशी होगी। मुझे फॉलो भी कर लीजिएगा वहाँ पे, मैं बहुत सारी रील्स भी वहाँ पे डालती रहती हूँ, तो आप चेकआउट कर सकते हैं। एक छोटे ब्रश के साथ सेम कंसीलर के साथ हम अपनी क्रीज को जो है वो कट कर लेंगे। उसके बाद मुझे यहाँ पे एक ट्रांजिशन क्रिएट करनी थी तो मुझे पर्पल कलर के साथ ज़्यादा अच्छा लगा, तो मुझे यहाँ पे एक ट्रांजिशन मैंने यहाँ पे क्रिएट करी है। ये जो ब्रश मैं यूज़ कर रही हूँ ये अमेज़न से है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके बाद मैं ये स्विस ब्यूटी के लूज़ फॉयल पिगमेंट्स यूज़ कर रही हूँ। मैंने करवा चौथ मेकअप में इसको यूज़ किया था, इतने अच्छे लगे कि मैंने दोबारा से इसको यूज़ किया है। इसका जो शेड था वो था ज़ीरो फोर, ठीक है। उसके बाद ये थोड़ा शैम्पेनी गोल्ड था। उसके बाद मैंने थोड़ा सा ऑल गोल्डन गोल्डन यूज़ किया है, उसका शेड था ज़ीरो सेवन, ठीक है। तो यहाँ पे हम अप्लाई कर लेंगे, सिंपली अप्लाई करना है, कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद सारे फॉलोआउट को क्लीन कर लेंगे एक वेट वाइप के साथ, और हल्का सा मैंने यहाँ पे पीच करेक्टर जो है यूज़ किया है, क्योंकि थोड़ा सा डिसकलरेशन था, आ, हल्की सी छाइयाँ थी, तो उनको क्लीन करने के बाद मैं यहाँ पे मिलानी का फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ इन दी शेड ज़ीरो टू, और ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से इसको मैं ब्लेंड कर दे रही हूँ। आई मेकअप के पास पास बहुत आसानी से नहीं होता है, आपको थोड़ा सा टाइम देकर वहाँ पे ब्लेंड करना होता है ताकि वो अच्छा लगे। एंड यहाँ पे उसको बहुत खुदखुदी हो रही थी, आप उसके फेस से जज कर सकते हो। सो, एक फ्लैट ब्रश के साथ मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ और उसके बाद ब्यूटी ब्लेंडर के साथ एक्स्ट्रा सारा प्रोडक्ट जो है हम वो उठा लेंगे। एंड she was like, आप देख सकते हो, मैं इसीलिए जानबूझ के डाला है दैट यू कैन जज कि उसको यहाँ पे गुदगुदी हो रही थी। उसके बाद सेम पाउडर मैंने यूज़ किया है to set my entire face, my under eye area. उसके बाद मैंने वेट एंड वाइल्ड का पैलेट यूज़ किया है to bronze my face little bit. मैं कॉन्टोरिंग नहीं कर रही हूँ, मैं हल्की ब्रॉन्टोरिंग कर रही हूँ, तो मुझे ये अच्छी लगती है। उसके बाद स्टे कोकी का यहाँ पे ब्लश यूज़ किया है मैंने और उसको मैं लगा दे रही हूँ क्योंकि इसके साथ बहुत अच्छा लगता है। इस आई मेकअप के साथ ये वाला ब्लश जो है वो बहुत अच्छे से जा रहा था। It's a peachy nudie kind of blush. तो उसके बाद मैंने यहाँ पे ब्लैक शेड यूज़ किया है जो मैंने upper water line, upper lash line पे यूज़ किया था सेम। मेबलिन का मैंने यहाँ पे जेल आईलाइनर को काजल की तरह यूज़ किया है क्योंकि ये लॉन्ग लास्टिंग होता है। आज का मेकअप सारा ही लॉन्ग लास्टिंग है, ठीक है, बहुत टाइम तक टिकेगा। उसके बाद मस्कारा यूज़ कर रही हूँ मैं मेबलिन का कॉलोसल मस्कारा। यहाँ पे स्विस ब्यूटी की मैंने प्राउल और थ्री डी स्टूडियो इफेक्ट वाली ये लैशेज़ यूज़ करी हैं। ग्लू के लिए मैंने नीचे आपको डाल दिया है कौन सा एडहेसिव यूज़ किया था, मैंने डुओ का यूज़ किया था। नेक्स्ट मैं यह बेका का हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ, my most favourite festive highlighter. इससे अच्छा हाइलाइटर आपको नहीं मिलेगा फॉर फेस्टिव्स। तो ये बहुत अच्छा और ग्लोई वाला हाइलाइटर है, इंडियन स्किन टोन को इतना कॉम्प्लीमेंट करता है। उसके बाद एम एन का ये वाला सेवेंटी थ्री नंबर मैंने लिप लाइनर लिया था, स्टे क्वर्की का ये वाला लिप लिप कलर मैंने यूज़ किया है। इसका जो शेड है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आई थिंक ट्वेंटी सेवन है, बट टू मेक श्योर आप नीचे चेकआउट कर सकते हैं। And this is the final look guys. Make sure comment ज़रूर कीजिएगा, कमेंट किया बिना बिल्कुल भी मजा आएगा। आपको अपने दिल की बात बतानी चाहिए, बिल्कुल बतानी चाहिए, ताकि मुझे अच्छा लगे और मुझे भी पता लगे कि आप क्या सोच रहे हो इस वीडियो को देखने के बाद। सो मेक श्योर आप कमेंट ज़रूर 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 करें, वरना मैं सोचूंगी कि आप, आप कमेंट करना जानते ही नहीं हो, ठीक है। इस बार <laughs> ये वाली बात बोली, आपको अपने दिल की बात बोलनी चाहिए, ठीक है। तो मुझे क्या कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये वाला वीडियो जो है वो कैसा लग रहा है।
आउटफिट कैसा लगा, ये दुपट्टा कैसा लगा, बहुत अच्छा था आउटफिट पूरा। आउटफिट के लिए आपको नेक्स्ट वीडियो का वेट करने पड़ेगा। एंड मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल बटन को ज़रूर हिट कर दीजिएगा। एंड मैं मिलूंगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye and make sure comment ज़रूर कीजिएगा और हाँ मुझे सजेस्ट ज़रूर कीजिएगा मैं नेक्स्ट मेकअप लुक कौन सा लेके आऊँ। मैं मिलूंगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Take till then take care, bye bye, love you all.